नमस्कार मेरा नाम है हेमंत बगेल और आप हैं समय हेमंत बगेल क्लासेस में आज हम चर्चा करने वाले हैं पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित कुछ चलिए स्रूर करते हैं तो सबसे पहला प्रश्रा हम लेते हैं बल्वंत रोडरायं महता शविती की सिफारिнос सिभारिसों को लागु करने वाला चो चुद गया है तो भर्वंत्रा को सिभारिसों को लागु करने वाला अधिश्थान राजस्थान ने सबसे पहले लागू किया था लेकिन इस प्रस्ण को जो लेने का मक्सद था कि राजस्थान ने तो लागू किया सबसे पहले लेकिन उसके बाद और कौन-कौन से राजयों ने लागू किया तो हम देखते हैं राजस्थान में कब लाग हुआ था दो अक्टूबर कि दो अक्टूबर 1969 को गुजरात के नागवर जिले में पंचायती राज्य वस्था का सुभारम किया गया किनके द्वारा पंडित जवाहर राल निग्रु द्वारा जोकी ततकालिन भारत के प्रधान मंत्री थे याद रखेंगे अब देखते हैं जो लागू करने वाले जो दूसरे राज्ये 1969 में राजस्थान जो से पहला राज्य था इसके अलावा आंध्र प्रदेश आंध्र रदेश इस वाद देखते हैं 1960 में असम, तमिलनाडू और करनाटत ये कब 1960 में इसके बाद 1962 में महराश्ट्ट अब 1963 1963 में गुज्रात अब 1964 पस्थिम बंगाल पस्थिम बंगाल कि मतलब क्या हुआ कि सक्से पहले दो अक्टूबर 1969 को राजस्थान की जो विधान सभाले जो 73 मतलब बलोंतराय मिंता समीतिक जो शिफारी से थी उनको लागू की राजस्थान की विधान सभाने उसके बाद आंध्र परदेश फिर 1960 में असम तमिल नाडू और करनाटक 1962 में महाराश्थित विधान सभाने बलोंतराय सिफारी सो को लागू किया उसके बाद 1963 में पस्थिम बंगाल याद रखेंगे इनको पूछा जा सकता है अगला हम देखते हैं टिहंत्र्वा सवधान सन्सोधन किन राजियों में लागू नहीं होता क्या स्विधान सनसोधन जो कर भूल一个 1993 में में सब्सक् recovery के कि इस आँ आजियों में लागू नहीं होता तो चलिए देखते हैं कि पहला आज यह है कि मेघा लाए कि मीजो राम कि तीसरा एक हां लिख देता हूं में नागा लाएंड तो ये टीन राजों में मेघाले मीजो रम और नागालेंड में जो 73 वा सभ्धान संसोधन अधिनियम था यहां जो है जन जातिय परिशदे पंचायतों कि स्थान पर जन जातिय परिशदे कारे करती है जन जातिय परिशद बागी देख काम करती है ग्राम पंचायत लेकिन तीन राधियों में मेघालय मीजोरम और नालालेंड यहां क्या काम करती है पंचायतों की इस्थान पर जर्ण जाती है परिशन इनके मतलब अपने अलग नियम होते हैं त्याद रखेंगा टीट राग यह उस बाद अगला दे बुष्टा कि प्रविश्टी में इस्थानिय सॉचन का प्रवधान है क्योंकि आप लोगों पता ही है कि जो शक्तियों का वि भाजन máy कैंद्रग पास कौन सी सकती होगी राजेक पास कनसि सकती होगी हां मतलब कि संद सुची के jaką है और समवर्ती सुची के विसाधीयों में सात्वी अनुसुची में तो आप पूछ किया रहा है कि जो स्थानिय जो सासन है कि किस प्रविष्टी में है तो याद रखी गए यह है राज्य सुची राज्यसूची की पांच्वे प्रविष्टी क्योंकि तो इस्थानिय सासन है वो राज्य सूची का विशय है तो यह जो है राज्य सूची की पांचमी प्रविष्टी में वर्डित है इस्थानिय सासन जो पंचायती राज्य व्यवस्था है वो राज्य सूची की पांचमी प्रविष्टी में वर्डित है याद रखेंग याद रखेंगे और यह जो मद्यप्रदेश के साथ साथ च्टिलगड में भी लागू हुआ था अगला देखते हैं इस्थानापन सर्पंच का कारेकाल कितनी अवधिका होता है देखे इस्थानापन सर्पंच कौन होता है जब मान लीजिए सर्पंच का जो पद है अचानक से मतलब आकासमी कुरूप से रिक्त हो जाया अचानक से जैसे मान लोग कि सर्पंच की मृत्ती हो गई अथ्वा सर्प इश्व को निलंबित कर दिया गया हो गया हो स्थानापंद सरपंद को चुना चुना जाता है इस थानापंच सरपंच जो है पंच अपने में से ही मतलब पंच जो है अपने में से ही किसी एक पंच को इस थानापंच सरपंच की रूप में काम करेगा और यह कितने दिन के अंदर कर लेना चाहिए जब मान लो सरपंच कपद सरपंच जो है कपद जिस दिन स से खाली हो जाता है जिस तिथी से उस तिथी के पंदरा दिन के अंदर अंदर ये इस खाना पर्म सरपंच को चुन लिया जाना अनिवारी है अब पूछ रहा है कि इसका कारेकाल होता है आगामी उपनिर्वाचन तक अगामी उपनिर्वाचन तक मतलब की देखे जब भी मतलब सरपंच का कुई सरपंच का पद रिक्त हो जाता है तो उसके बाद जो नए सरपंच का जो निर्वाचन होना है वो अगले छह महिने के अंदर तक हो जाना निर्वाचन तक मतलब की सरपंच कब तक कारे करेगा जब तक की मतलब 6 महीने के अंदर 6 महीने के अंदर जो अगले सरपंच का निर्वाचन नहीं हो जाता तब तक वो इस्थानापन सरपंच के रूप में कारे करता रहेगा अब जो मतलब चुनाओं का प्रक्रिया है उसमें 6-7 महीने तो लगी जाते हैं तब तक वो काम करता रहेगा तो क्या लगाना है आपको आगामी उप निर्वाचन तक अध्वा फिर अगर आप्शन में ऐसा दिया हुआ होता है कि मतलब अगले सरपंच का निर्वाचन न हो जाए 6 महीने के अंदर ऐसा कुछ दिया होता है तो वह होगा लेकिन यह होगा आगामी उप निर्वाचन तक याद रखेंगे अगरा रिखते हैं भारतिये दंड सहीता उन्निस अग्तियान मतलब सरपंच और मतलब किसे सेवक क्या माना यह को ऐसे ये पूछ रही है लोक समय को कि लोक समय अठ्य patents माना गया है जो भी मतलब पंचाय की पद्रादी कारी हो करना चाहे तो कितना सुल्क करना चाहता है तो इसको दिना होगा दो रुपए पहले घंटे हैं तो यहां एक चीज ध्यान दीजिएगा कि जो दूरुपय सुल्क देगा वो सभी अभिलेखों के निरिक्षण में मतलब लागू नहीं होता है अब पुछ जो अभिलेख ऐसे होते हैं जिनका निरिक्षण में सुल्क किया जा सकता है तो वह कौन-कौन से विशाय हैं अभिलेख हैं वह देख लेते हैं पहला बजट बजट उसके बाद है वार्षिक लेखा जो भी मतलब इनके लेखे होंगे वह वार्षिक लेखे इसके बाद है कर निर्धारण कर निर्धारण कि इसके बाद आजाएगा जर्म मृत्यूं जर्म मृत्यूं आवास हीन कार्यवाही पंजी और आखरी है वार्षिक कार्यूजना तो यह जो पांच विशाय इनके अभी लेखों इनसे संबंधित अभी लेखों का अगर कोई निर्धारण करना चाहता है जो है वार्षिक कारी योजना इनके लिए उसको कोई सुल्ख नहीं देना होगा इसके अतिरिप्त अगर वो कोई अभी लेखों का निरिक्षण करना चाहता है तो उसके प्रत्रम घंटें तो उसको दो रुपए का सुल्ख देना होगा इसमें एक चीजा और ध्यान दीजिए जो ग्राम पंचायत की स्थखित बैठक में कोरम कितना होना चाहिए यह पूछ रहा है तो देखिए जो ग्राम पंचायत की कोई भी मतलब बैठक बुलाया जाता है अगर मान लिया जाए कि उसमें जो कोरम पूर्ती नहीं होती है तो उसको अगली तिथी के लिए टाल दिय नहीं है मतलब कि अगर कोरम पूरा हो गया तो ठीक है अगर नहीं हुआ है तो भी इस ठगित बैठक में जो है कारिवाही चालू कर दी जाएगी तो यहां क्या आवस्यक नहीं है कि आवस्यक नहीं मतलब कि कोरम पूरा नहीं हो तो भी मीटिंग चालू हो जाएगा याद रखी अगला प्रशन देखते हैं पंचायतों के निर्वाचन छेत्रों के परिशिमन या इस्थानों के आवंटन से संबंधित कारे को किस नियाले में चुनावती दी जा सकती है इसका आनसर क्या है नहीं मतलब किसी नियाले में नहीं कि इसको लिखते हैं कहीं भी नहीं कहीं भी नहीं कहीं भी नहीं कहीं भी नहीं अथवा किसी भी नियाले में नहीं मतलब कि जो भी परिशिमन है त्चेत्रों का परिशिमन इस्थानों का आबंबंतर planting उसके अलावा विवाध हो जाता तो उसका नंतिम। अपील किया जा सकता है राज्यों में होता है. सरोच ने आलय में नहीं किया जा सकता लेकिन जो परीसिमन और यह जो इस थानों का आबंतन है इससे संबंधित मामलों पर किसी भी ने में नहीं जाया जा सकता याद रखेगा अगरा हम डेख़ते हैं किसी ग्राम को ग्राम सभा किसके दूररा गुशिब किया याद रखेंगे इतना तो यह थे पंचायती राजव्यवस्था से संबंदित कुछ MCQ जो कि आने वाले ADEO की परिक्षा की दृष्टिकोंड से बहुती महत्पूर्ण है मुझे पूरी आसा है कि आप लोगों को मेरा इस वीडियो अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद